हम अकसर बनाया करते हैं लेकिन थोरे से चेंजर्स के साथ आप उसे और भी ज्यादा टैंप्टिंग और हेल्दी बना सकते हैं हालो एब्रीवन आज हम बनाएंगे एक चीज ओमलेट जिसमें काफी सारी सब्जों करेंगे इसमें चीज होने के कारण बच्चे भी बड़ी आस इसके लिए मैंने चार अंडे लिये हैं दो लोगों के लिए मैं बना रहे हूं तो उसी के कॉर्डिंग बांकी सारे इंगिडियंस मैजर की हैं अंडों को तोड़के हम एक मिक्सिंग बाल में एक कर देंगे और उसे अच्छी तरह से में विस्क कर लेना है आप चाहें तो इसे तब तक मिलाएं जब तक की एक यॉक पूरी तरह से मिलना जाए तो हार्डली आपको आदे मिलेट का समय लगेगा इसे मिलाने में तो यहां पर देखिए अची तरह से मिक्स कर लिया है मैंने तो जैसे यह मिल जाए उसके बाद हम इसे बाकी की चीशे आड़ करेंगे इसके साथ यहां पर नमक एट कर देंगे नमक थोड़ा ध्यान से डालिएगा क्योंकि चीज में भी नमक होता है और हम इसे बटर में बना रहे हैं जो कि सॉल्टेड है तो इसको ध्यान में रखते हुए यहां पर नमक एट कीजिए मिला लेंगे सबको अब बारियात यह उमला मिर्च यहां प्यास लिया है आप जाहें तो इसमें बारी कॉटवा टमाटर और मश्रूम में आट कर सकते हैं सब को मिला लेंगे अच्छी तरह से और यहां प협को मैं इसकी तरह से ढूलाने के कारण यह थोड़ी सी पतली होती है यह देखिए तो यहां पर हमारा ए तो इसके लिए एक पैन गरम किया है मैंने गैस का फिलम लो कर दीजिए एट करेंगे इसमें दू चमच के लगपक बटर आप इसे तेल में भी बना सकते हैं तब भी यह बहुत टेस्टी बनेंगे बटर को हलका सा मैल कर दीजिए पूरी तरह से नहीं नहीं तो वह जलने लग अब यहां पर हम स्पैचुला से इसे थोड़ा थोड़ा आगे की तरह बढ़ाएंगे तो पीछे जो स्पैस बनेगा उसमें फिर से एग मिल जड़ा जाता है तो इस प्रोसेस को करने से आप देखेंगे कि इसमें लेयर्स बनती है और इस तरह ओमलेट बनाने से वह काफी बनती है तो यह बहुत अच्छा टिप है आप इसे फॉलो कर सकते हैं कुछ दे के बाद फिर से वही प्रोसेस हम रिपीट करेंगे यह देखें और आप बीच में देख सकते कितनी सारी लेयर्स बन रही है यह देखें और जहां-जहां स्पैस से वहां पर एग मिक्सचर इस तो लगपग एक मिनट के बाद यहां पर देखें अब जो हम स्पैस बना रहे हैं उसमें एक मिक्सचर नहीं आ रहा है यानि कि वह नीचे से सेट हो चुगा है तो अब इस प्रोसेस को हम नहीं करेंगे अब इसे पकने देते हैं तो लगपग आदे मिनट के बाद यहां पर यह देखिए अब फ्लिप करने के लिए आप स्पून से भी से फ्लिप कर सकते हैं लेकिन यह प्रोसेस मुझे जादा अच्छा लगता है तो एक प्लेट रखने के बाद मैंने उसे फ्लिप किया अब वापस से पैन में एक कर दूँगी तो थोड़ा सा यह हैवी हो जाता है त इसके लिए स्पैचुला से टूटने का ड़ड़त है तो इसके लिए मैंने इस तरह का प्रोसेस इस्तमाल किया है अगर आप स्पैचुला से फिलिप करना चाहें तो बिल्कुल कीजिए अब वापस जैसे पैन में रख देते हैं इस तरह से यास का फ्लेम बिल्कुल लो कीजिए तो यहां पर एक साइड हम इसे अच्छी तरह से स्प्रेट कर देंगे क्योंकि हमें इसे फिर से फिलिप करना है तो यहां पर देखिए लगवग एक चौधाई कप चीज लिए मैंने और अब हम इसे फोल्ड कर देंगे इस तरह से और आप देख सकते हैं इसकी थि आप तो यहां पर देखिए कितना अच्छा पकर लाए तो लग बटा लेंगे तो यहां पर अधिक कर लेते हैं कि यूइंस पीध मत लेकितना इस और स gli हम अच्छी तरह से चीजम फो चुका और वह दो तो यहां पर आप ऑमलेट की तिकनेस देख सकते हैं अंदर में इसकी लेयर्स आप नोटिस कर सकते हैं तो वह जो टिप हमने फॉलो की थी उसे जरूर फॉलो कीजिएगा इस तरह से आप उमलेट बनाइए आपके बच्चों को भी बहुत पसंद आएगी इसे तरमागरम आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल भूलिए तब तक के लिए स्टेए हेल्दी स्टेए ब्लेस्ट एं थैंक यूफू आची